स्टूडेंट्स, जय Hind and welcome to Learning Himachal. तो गाइस, जैसे कि आपका अलाइड का एग्जाम भी हो चुका है, आपका एच एस का भी हो चुका था इस साल, बस अभी एच एस का मेंस का एग्जाम जो है वो आपका पेंडिंग है, जिन बच्चों का प्री क्लियर हुआ था, लेकिन जिनका नहीं हुआ घबराने की बात नहीं है, अगली बार ज़रूर होगा, क्योंकि Learning Himachal की टीम जो है वो आपके साथ है। तो आज जो हम डिस्कस करेंगे वो हम पूरा प्लान जो है वो डिस्कस करेंगे टॉपिक वाइज और आपके सब्जेक्ट वाइज, जो कि शायद ये चीज़ें कोई भी आपके साथ डिस्कस नहीं करता होगा, लेकिन हम यानी कि जो Learning Himachal की टीम है, इन्होंने जिस तरह से करिकुलम हमने बनाया है वो सारा हम आपके साथ डिस्कस करेंगे। इसी तरह से जो है वो आपको हम पढ़ाएंगे, इसी तरह से आपको नोट्स देंगे और इसी तरह से आपने खुद पढ़ना है, क्योंकि हमने जो है वीक वाइज, हर टॉपिक वाइज, हर सब्जेक्ट वाइज जो है वो शेड्यूल बनाया है। तो गाइस देखिए, पहले हम शुरुआत करेंगे Hp GK से, है ना। अगर हम Hp GK की बात करें, देखो Hp GK को हमने 11 वीक्स में जो है वो डिवाइड किया है, ठीक है, यानी कि कंप्लीट। यहाँ पे देखो हम क्या करेंगे, यहाँ पे हमारा प्री प्लस मेंस दोनों जो है वो टारगेट रहेगा, और ना कि सिर्फ एच एस बल्कि अलाइड, एन टी और जो भी आपके अदर एग्जाम्स हैं, जो क्लास वन के एग्जाम्स हैं, वो सारे इसमें कवर होंगे, इंक्लूडिंग एच एस। लेवल जो है वो एच एस लेवल का रहेगा, जिसमें आपके सारे लेवल्स जो है वो कंप्लीट हो जाएंगे। और यहाँ पे जो है वो G S plus C set सभी रहेंगे, इंक्लूडिंग आंसर राइटिंग, ठीक है। तो जो हम आपको करवा रहे हैं क्लास में, जैसे जो हम जिस दिन पढ़ाएंगे उस दिन हम आपको आंसर राइटिंग भी करवाएंगे, आपका प्री और मेंस दोनों का चलेगा, और G S plus C set सबका है। तो पहला देखिए Hp GK है। Hp GK को देखिए हमने 11 वीक्स में जो है वो डिवाइड किया है। बात करें तो देखो वीक 1 से वीक 2 है, है ना, जिसमें हमने एचपी ज्योग्राफी के कुछ पॉइंट्स लिए हैं। वीक 3 से वीक 4 एंशिएंट हिस्ट्रीज आ जाते हैं, फिर उसका ट्राइब्स का है, then freedom struggle, administrative history, social custom, dances and fair and festival, ठीक है। उसके बाद देखिए art and culture, paintings and painters, district wise GK. उसके बाद हमारे पास मिसलेनियस। मिसलेनियस यानी कि देखो जैसे कुछ चीज़ें हैं जो आपके एचपी जो मेंस के लिए हैं लेकिन प्री के लिए नहीं है, है ना। जैसे आप मेंस के सिलेबस में देखोगे कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें आपको वहाँ पे मिलती हैं Hp GK से रिलेटेड, कुछ वो करंट की होती हैं, कुछ वो एक्ट्स के बारे में होता है, कुछ, अ, स्कीम्स के बारे में होता है, वो सारी चीज़ें जो है वो आपकी मिसलेनियस में आती हैं, तो वो हम कंप्लीट करेंगे, ठीक है। तो यानी कि इस तरह से जो है वो हम अपने Hp GK को कंप्लीट करेंगे 11 वीक्स में, प्री और मेंस दोनों पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। उसके बाद अगर आगे चलूँ तो देखिए ये जो चीज़ें मैं आपको बता रहा हूँ ये किस चीज़ के लिए बता रहा हूँ, जो हमारा HPAS 2025 का कॉम्प्रिहेंसिव कोर्स है। ये जो कॉम्प्रिहेंसिव कोर्स है ये लाइव कोर्स है, यानी कि आपकी जो क्लासेस लगेगी वो जूम पर लगेंगी, जिसमें आपको एकदम ऑफलाइन की तरह ही जो है वो आपको पढ़ाया जाएगा। आप हमसे लाइव टाइम बात कर सकते हैं, बोल के बात कर सकते हैं, वीडियो कॉल, वहाँ पे सब चीज़ें जो है वो आपको फैसिलिटी अवेलेबल होती है। और यहाँ पे जो है वो जी एस सी सेट आपका रहेगा, प्री और मेन्स यानी कि आंसर राइटिंग भी आपकी रहेगी। वीकेंड में Current affairs की क्लास रहती है। इसमें और क्या इंक्लूडेड है, प्रीलिम्स की टेस्ट सीरीज यानी कि sectional test plus full length mock test, mains test series, mains test series हमारे पास 30 कॉपीज यानी कि 30 मेंस की जो है वो टेस्ट सीरीज हमारे पास पड़ी है, जो कि सब्जेक्ट वाइज है और साथ में इंक्लूडिंग जो है वो आपके complete G S, G S two, G S three के हिसाब से जो आपकी मेंस की टेस्ट सीरीज है वो भी अवेलेबल है। स्पेशल फोकस हिमाचल जीके, क्योंकि आपको पता है हिमाचल जीके एच एस के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और कोई भी एग्जाम है उसके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, है ना।
इसमें जो है वो आपको वीडियोस, यानी कि देखो लाइव क्लास तो होगी, लेकिन सपोज करो आपकी लाइव क्लास मिस हो जाती है तो आपको वीडियो रिकॉर्डेड जो होगी, जो हमारी रिकॉर्डेड लेक्चर होगा वो आपको मिल जाएगा। नोट्स आपको जो है वो प्रोवाइड किए जाएंगे, क्लास में तो बनाए ही जाएंगे लेकिन हैंडआउट्स भी जो है वो आपको प्रोवाइड किए जाएंगे। टेस्ट जो है वो आपके हर वीक वीकली जो है वो आपके टेस्ट रहेंगे, साथ में आपको सेक्शनल टेस्ट भी दिए जाएंगे। और इसके अलावा जो रहेगा आपको लाइफ टाइम एक्सेस मिलेगा हमारी वेबसाइट का, जिसमें आप आपकी जो आईडी बनी होगी, आप उस आईडी में जितना भी हमारा पेड मटेरियल होगा वेबसाइट में, जो कि सिर्फ पेड मतलब मटेरियल रहेगा, उसको जो है वो आप फ्री ऑफ कॉस्ट एक्सेस कर सकते हैं इसके बाद, ठीक है। तो जिसमें हमारे जितने भी मान लो 500 प्लस वीडियो लेक्चर्स हैं, हमारे नोट्स हैं, हमारे टेस्ट्स हैं, हर एक चीज़ जो है वो आपको free of cost life time जो है वो आपको ये प्रोवाइड करवाई जाएगी। तो देखिए ये सिंपल जो है वो आपका रहेगा। इसकी जो हमारी कंप्लीट फीस है दैट इज़ ओनली 50,000। और देखिए मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे जो पढ़ाएंगे आपको वो सारे टीचर्स कौन है, वो सारे टीचर्स वही हैं जिनको मिनिमम 5 इयर्स का एक्सपीरियंस है। चंडीगढ़ के जो अकेडमीज़ आपने ऑलरेडी सुनी है, टॉप अकेडमीज़, वहाँ के जो है वो ये एक्स फैकल्टीज़ हैं या फिर ऑलरेडी जो है वो पढ़ा रहे हैं, इसलिए मैं इनका नाम रिवील नहीं कर पाता आपके लिए। लेकिन जब आप इनसे पढ़ोगे आपको खुद पता चल जाएगा। मैक्सिमम टीचर्स को आप ऑलरेडी जानते होंगे, ठीक है। मुझे एंड रचना मैम को आप तो ऑलरेडी जानते होंगे, ठीक है। उसके अलावा और जो टीचर्स हैं वो ऑलरेडी जो है वो चंडीगढ़ और दिल्ली के टॉप इंस्टीट्यूट्स की फैकल्टीज़ हैं, जिन्होंने खुद ये एग्ज़ाम क्लियर किए हैं और खुद जो है वो उनको 5 ईयर्स का जो है मिनिमम एक्सपीरियंस है इन एच एस और अदर आई एस लेवल के एग्ज़ाम्स के एस्पिरेंट्स को जो है वो प्रिपेयर करवाने के लिए, ठीक है। तो ये सारा जो है वो आपको सिर्फ 50,000 में, लेकिन हमारे पास सिर्फ 20 सीट्स हैं और फर्स्ट 10 सीट्स जो है वो हम आपको 5000 ऑफ करके यानी कि 45,000 में आपको ये सारी चीज़ें मिलेगी। और शायद ये सब चीज़ें आपको क्वालिटी चीज़ें जो है वो कहीं पे इतनी अफोर्डेबल कॉस्ट में जो है वो नहीं प्रोवाइड होती। क्यों? क्योंकि हम जो है वो सारे टीचर्स हैं यहाँ पे, जो भी आपको यहाँ पे मैनेजमेंट में दिखेगा वो भी सारे टीचर्स हैं, पढ़ाएंगे भी आपको सारे टीचर्स, कंटेंट भी टीचर्स ने बनाए, तो हमारा एक्स्ट्रा जो हमारा खर्चा होता है वो हमारा नहीं होता है, क्योंकि यहाँ पे टीचर्स ही सब कुछ संभालते हैं, है ना। तो हम टीचर्स की ही ये टीम है जिनका जिनका ये इनिशिएटिव है, है ना। तो हम सब ने जो है वो ये इनिशिएटिव संभाला है हिमाचल के एस्पिरेंट्स को जो है वो affordable and quality education provide करने का, इसलिए हमारी फ़ीस भी जो है वो अफोर्डेबल है। और इस 45,000 में जो है वो आप लाइफ टाइम जो है एक्सेस आपको प्रोवाइड हो रहा है। साथ में जो है वो आपके एग्जाम तक लाइव क्लासेस चलेंगी डेली, ठीक है। और हमारा जो बैच रहता है वो इवनिंग का रहता है, इवनिंग का, ठीक है। और इवनिंग का हमारा इसलिए रहता है क्योंकि हमारे जो स्टूडेंट्स होते हैं वो मेनली कैंडिडेट्स जो स्टूडेंट्स जो आपके कॉलेज गोइंग स्टूडेंट्स हैं या फिर आपके जो वर्किंग क्लास है, तो मेनली हमारे साथ ज़्यादातर क्वेरीज उनकी हैं, इसलिए हमने जो है इवनिंग स्टूडेंट इवनिंग जो है वो हमारा, हमारा जो है वो बैच रहता है, इवनिंग क्लासेस हमारी रहती हैं। तो देखिए ये सभी के लिए जो है वो अफोर्डेबल रहता है, क्योंकि इवनिंग में जो है वो हर एक पर्सन जो है वो फ्री हो जाता है, ठीक है, चाहे वो वर्किंग है चाहे वो सिर्फ स्टूडेंट है, तो वो जो है वो इवनिंग में फ्री होते हैं, इसलिए हमारा इवनिंग का बैच रहेगा, ठीक है। तो देखिए आगे चलते हैं, अब अगले सब्जेक्ट्स की बात करते हैं। तो अगला सब्जेक्ट्स देखिए जैसे मॉडर्न हिस्ट्री है, है ना। मॉडर्न हिस्ट्री को हमने किस तरह से डिवाइड करा है, 9 वीक्स में जो है वो हमने मॉडर्न हिस्ट्री को डिवाइड करा है, जिसमें आपको प्री और मेंस जो है वो रहेगा। आपको बता दें ये जो क्लासेस चलेंगी वो 2 आवर्स के लिए चलेंगी, और पहले तो हमारा एक सब्जेक्ट चलेगा, लेकिन उसके बाद हमारा साइमल्टेनियसली टू सब्जेक्ट्स जो हैं वो चलेंगे, ठीक है। तो डेढ़ घंटा एक क्लास होगी, डेढ़ घंटा दूसरी क्लास होगी। लेकिन अभी फर्स्ट, अ, जो टू मंथ्स रहेंगे जब तक बच्चों का मेंस का पेपर नहीं हो जाता, क्योंकि हमारे पास मेंस का भी बैच है, मेंस के स्टूडेंट्स हमारे पास ब-, पढ़ रहे हैं, जो जिनका प्री क्लियर हुआ था वो मेंस में जो है वो अभी हमारे साथ एनरोल हुए हैं, तो मेंस तक जो है वो आपकी एक क्लास रहेगी जो कि दो घंटे की होगी, ठीक है। तो अभी देखिए मॉडर्न हिस्ट्री जो है वो हमारा चलेगा। मॉडर्न हिस्ट्री में हमने जो है वो इसको देखो डिवाइड किया है। यूरोपियंस जब से आ रहे हैं यानी कि फोर्टीन नाइन्टीज़ से जो है वो हमारी हिस्ट्री शुरू होगी और ये नाइनटीन फोर्टी सेवन तक जो है वो आपकी कंप्लीट होगी, ठीक है। हर एक चीज़ जो है वो इसमें कंप्लीट कराई जाएगी। दूसरा ज्योग्राफी, ज्योग्राफी को हमने टेन वीक्स में डिवाइड करा है, जिसमें पहले तो आपका फिजिकल और इंट्रोडक्शन ज्योग्राफी रहेगी, then Indian geography, world geography, economic geography, then उसके बाद हमारा आता है geographical thought and contemporary issue, और एक वीक हमने पूरा रखा है मैप एंड अटलस के लिए। यानी कि देखो आपको पता है कि मैपिंग के क्वेश्चन बहुत आते हैं, है ना, तो अटलस के लिए हमने पूरा एक हफ्ता रखा है। यहाँ पे हम अटलस इंक्लूडिंग Current affairs जो है वो हम यहाँ पे आपका रहेगा। हालाँकि Current affairs आपका हर सैटरडे को क्लास रहेगी तो उसमें आपका कवर हो जाएगा। अगर क्लास नहीं होती है तो हम आपको जो वो नोट्स प्रोवाइड करते हैं, ठीक है, जो पूरे हफ्ते के Current affairs होते हैं तो उसमें कवर हो जाता है। लेकिन जब हम अटलस पढ़ेंगे तब भी हम जो हमारा लास्ट फाइव सिक्स मंथ्स का Current affairs होगा उसको भी हम कवर अप करेंगे। उसके बाद हमारे पास आता है पॉलिटी। देखिए पॉलिटी को जो है वो हमने एट वीक्स में डिवाइड करा है, है ना। आपके एग्जाम्स के लिए जो मेन इंपॉर्टेंट कोर टॉपिक्स है उनको रिलेट करके सबसे पहले ख़त्म किया जाएगा। उसके बाद जो है वो हमारे एक्स वाई जेड जो टॉपिक्स बचते हैं उनको कंप्लीट किया जाएगा। तो आठ हफ्ते में जो है वो इंडियन पॉलिटी जो है वो हम कंप्लीट करेंगे। Then environment and ecology, environment and ecology के लिए हमने फाइव वीक्स रखे हैं। फाइव वीक्स में जो है वो आपका complete environment and ecology including जो आपके Environment के करंट के क्वेश्चंस हैं वो भी जो है वो इसमें कंप्लीट किए जाएँगे। देखिए यहाँ पे आपका पहले जो शुरुआत करेंगे हम इकोलॉजी से, उसके बाद हमारे पास पॉल्यूशन आएगा, एनवायरमेंटल इशू आएगा। सबसे इंपॉर्टेंट एनवायरमेंटल इंपैक्ट असेसमेंट जो कि आपके मेंस का एक अलग से टॉपिक है, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। वेस्ट मैनेजमेंट, वेस्ट मैनेजमेंट आपके मेंस और प्री दोनों के लिए इंपॉर्टेंट है। बायोडाइवर्सिटी, उसके बाद जितने भी एक्शन पॉलिसीज बनी है, कंजर्वेशन इट्स एफर्ट्स, चाहे वो नेशनल लेवल पे है चाहे वो इंटरनेशनल लेवल पे है, लेकिन हम स्टेट लेवल का भी जो है वो इसमें कंप्लीट करते हैं, ठीक है। एक्ट्स एंड पॉलिसीज़ हमारा स्टेट, नेशनल और इंटरनेशनल सारी जो है वो कंप्लीट होती है, ठीक है। एनवायरमेंटल ऑर्गेनाइजेशन जितनी भी हैं हमारी, ठीक है, चाहे वो यू एन एफ सी सी है, यू एन ई पी है, यू एन एफ सी है, जो भी है, सारी हम इसमें कंप्लीट करते हैं। और उसके अदर फैक्ट, ठीक है, अदर फैक्ट यानी कि इन सब के अलावा जो भी चीज़ें बची इंक्लूडिंग करंट, वो हम जो है वो यहाँ पे कंप्लीट करते हैं। देन आता है इकॉनमी। इकॉनमी भी बहुत बड़ा रोल आपका प्ले करता है। आपने अलाइड में भी देखा इकॉनमी के क्वेश्चंस आए हैं, एच एस में भी आते हैं ना। तो सेवन वीक्स जो हम हमने इकॉनमी के रखे हैं, इसमें हम हिमाचल की इकॉनमी भी कवर अप करेंगे। हिमाचल की इकॉनमी यानी कि जो आपका, आपका सर्वे है, ठीक है, उससे रिलेटेड जो चीज़ें हैं उसको कंपेयर करके इंडियन सर्वे के साथ यानी कि इंडियन बजट के साथ कंपेयर करके जो है वो आपको पढ़ाया जाएगा। तो ये भी जो है वो हमारा इकॉनमी का पार्ट कंप्लीट करता है।
उसके बाद हमारे पास सी सेट। सी सेट का देखो ऐसा रहता है कि सी सेट देखो बहुत ही कोर सब्जेक्ट है। सी सेट मैक्सिमम बच्चे इस साल सी सेट में फेल हुए हैं कि मैथ्स ज़्यादा आ गया, रीजनिंग टफ आ गई, मैथ टफ आ गया, है ना। तो सी सेट हमारा पूरा साल चलेगा ताकि सी सेट में बच्चा कोई भी रहे ना, क्योंकि मैक्सिमम बच्चे जिनके इस बार जी एस में 110 115 नंबर बन रहे थे, लेकिन सी सेट में जो है वो बच्चे फेल हो गए थे, है ना। सी सेट में उनके क्वालिफाई मार्क्स भी अचीव नहीं कर पाए। तो सी सेट की जो है वो हमारी क्लासेज रहेंगी और हर हफ्ते मिनिमम दो क्लासेस सी सेट की रहेंगी और पूरा साल जो है वो ये चलेगा इस तरह से, ताकि आप मैथ्स एंड रीजनिंग के जो है वो कंटिन्यूसली जो है वो टच में रहें, ठीक है। इसके बाद आते हैं अदर सब्जेक्ट जो कि शायद आपके मेंस के लिए भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। जैसे आपका साइंस टेक है, है ना, प्री के लिए भी है, मेंस के लिए भी है, स्पेस टेक्नोलॉजी है, disaster management one of the major subject, society है, इसके अलावा गवर्नेंस है, जैसे एक्सेट्रा में आ गया गवर्नेंस है, आईआर है, ये सारा जो है वो आपका अदर सब्जेक्ट्स में कंप्लीट कराया जाएगा, ठीक है। अलग अलग टीचर्स आपको पढ़ाएंगे, प्रॉपर जो है वो आपको इसका करवाया जाएगा। तो घबराने की बात नहीं है। Learning Himachal ऑलरेडी देखो ये आपके लिए डेडिकेटेड है, आपने ऑलरेडी रिव्यूज़ देखे हैं, आप अगर हमारे टेलीग्राम चैनल में अगर आप जुड़े हैं तो आपको ऑलरेडी कंटेंट आप देखते हैं, ठीक है। तो बिल्कुल भी घबराने की बात नहीं है, ठीक है। You just have to realise on us, you just have to trust on us, ठीक है। और ये जो ट्रस्ट है ये आपका जो है वो हम पूरा करेंगे। जो हमारी टीम है, क्वालिफाइड एंड experienced mentors की जो टीम है, वो आपके इस ट्रस्ट को पूरा करेगी। ऑलरेडी जो हमारे साथ पढ़ रहे हैं आप उनसे भी जो है वो रिव्यू ले सकते हैं और जितना जल्दी हो सकता है और इस डिस्काउंट को जो है वो आप अवेल कर सकते हैं और लाइफ टाइम जो है वो आप इसको एक्सेस कर सकते हैं। तो बाकी ज़्यादा जानकारी के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, टेलीग्राम में जुड़ सकते हैं, व्हाट्सएप पे जुड़ सकते हैं, कॉल कर सकते हैं इस नंबर पर ज़्यादा इन्फॉर्मेशन के लिए। तो ये देखिए, ये हमने आपको अपना पूरा जो है वो सिनेरियो पूरा किस तरह से हम आपको पढ़ाएंगे, किस तरह से हमने एक सब्जेक्ट को जो है वो आपको डिवाइड करके जो है वो आपको पढ़ाना है, वो कंप्लीट हमने आपको जानकारी दी। और शायद ये चीज़ें जो है वो आपके साथ कोई भी शेयर नहीं करता है ना, क्योंकि कोई, क्योंकि हम जो है जिस तरह से हमने आपको बताया इसी तरह से हमारा जो है वो करिकुलम चलेगा। इसी तरह से वीक वन में ये टॉपिक्स होंगे, उनके क्वेश्चंस होंगे, उनकी प्रैक्टिस कराई जाएगी, ये सारी चीज़ें जो है वो आपकी रहेंगी, ठीक है। तो बाकी बने रहे हमारे साथ, तो इसी तरह से बाकी मिलते हैं जल्द ही आपके साथ। धन्यवाद, जय हिंद।